विषय विज्ञान पाठ नंबर दस है, पाठ चार का। आगे अपने जैसे देख चुके कार्बन के रासायनिक आबंधों की रचना और वो किस तरह से दूसरे अन्य तत्वों के साथ आसानी से सहसंयोजक आबंध बना लेता है और उसके बलय की श्रृंखला की रचना भी अपने देखी। अब देखिए उसके समजातीय श्रेणी है कि कार्बन जो है उसके कार्बन श्रृंखलाओं में उसके स्थित हाइड्रोजन हाइड्रोजन तथा अन्य परमाणुओं को किसी भी प्रक्रियात्मक समूह से प्रतिस्थापित किया जा सकता है। जैसे कि अपने देखेंगे अल्कोहल है तो इसमें प्रक्रियात्मक समूह की उपस्थिति कार्बन यौगिक के गुणधर्मों को तथा उनमें तय करती है, यानी कि जो भी उसके अंदर अल्कोहल है तो उसके अंदर जो रहा प्रक्रियात्मक समूह है वो उसके गुणों को प्रदर्शित करेगा। तो ये कार्बन श्रृंखला की लंबाई कुछ भी हो सकती है। जैसे कि अपने देखें C H three O H, C two H five O H, C three H seven O H, C four H nine O H, ये इनके गुण सभी के समान ही होंगे और इनकी जो श्रृंखला है जिसमें कार्बन श्रृंखला में स्थित हाइड्रोजन को एक ही प्रकार का प्राकृतिक समूह प्रतिस्थापित करता है उसे अपने समजाती श्रेणी कहते हैं। इसके अंदर कौन सा ओ एच इसका प्रक्रियात्मक समूह है जो हाइड्रोजन का प्रतिस्थापित करता है। अब देखें सी एच फोर तथा सी टू एच सिक्स, तो इन दोनों के बीच के अंदर अंतर देखा जाए तो एक सी एच टू इकाई का अंतर प्रदर्शित होता है। सी टू एच सिक्स तथा सी थ्री एच एट में एक ही सी एच टू इकाई का अंतर है। इसी प्रकार से सी थ्री एच एट तथा सी फोर एच टेन एक सी एच टू का इकाई अंतर है। ये इकाई अंतर अपने देखें, कार्बन एक है, इधर कार्बन दो है, तो दो में से एक गया तो एक कार्बन बचता है, हाइड्रोजन छः है, छः में से चार गया तो दो, तो इस प्रकार से ये सी एच टू इकाई का अंतर है। कार्बन जो है वो एक प्रकार का परमाणु द्रव्यमान बारह यू है तथा हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान एक यू है। इसी प्रकार से इन द्रव्यमानों की उपस्थिति में अपने इन तत्वों के परमाणु द्रव्यमान ज्ञात कर सकते हैं। एल्किन का सामान्य सूत्र अपने जानते हैं कि C N H two N है।